Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ प्रतिभा। मेरे channel Kanpur kitchen and blog में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ब्रेड और बेसन का झटपट बनने वाला बहुत ही टेस्टी नाश्ता और इसे बनाने में आपको सिर्फ एक चम्मच तेल की ज़रूरत होगी। बहुत ही टेस्टी व चटपटा नाश्ता बनेगा। तो चलिए फटाफट इस रेसिपी को शुरू करते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक बाउल में तीन बड़े चम्मच बेसन लिया हुआ है। इसमें हम दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, आधा बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, एक छोटे साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज, एक छोटे साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर, थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा डालेंगे काली मिर्च का पाउडर और इन सारी चीज़ों को हम पहले सूखा ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मिला लीजिए। अब हम इसमें कलर के लिए एक चौथाई चम्मच से कम हल्दी डालेंगे और थोड़ा सा आधा चम्मच हमने डाला हुआ है काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जो कि इससे अच्छा सा कलर देगा। साथ ही साथ हम आधा छोटा चम्मच नींबू का रस डालेंगे, जो कि इसमें अच्छी सी खटास देगा। पहले हम इन सारी चीज़ों को सूखा ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका घोल तैयार करेंगे। इसके घोल को बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं रखना है। तो ये देखिए अभी इसका जो बैटर है बहुत ज़्यादा थिक है, तो हम इसमें थोड़ा पानी और डालेंगे। आप चाहें तो इसमें अपनी पसंद की और भी सब्जियां डाल सकते हैं। बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनता है और ख़ास बात यह है कि ये बहुत ही कम तेल में बनता है। ये देखिए इस तरह से हमने इसे पतला घोल तैयार कर लिया हुआ है। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली हुई है दो ब्रेड और यहाँ पर हमने एक पैन रखा हुआ है गरम होने के लिए। पैन हल्का सा गरम हो जाएगा, फ्लेम को धीमा कर देंगे हम और आधा चम्मच हम इसमें घी डालेंगे। घी की जगह आप ऑयल भी लगा सकते हैं। और इसके बाद जो ब्रेड है उसे हमें इसमें अच्छे से डिप करना है, यानी कि सब्जियां और जो बेसन का घोल हमने तैयार किया हुआ है वो अच्छे से ब्रेड के ऊपर कोट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से अच्छे से कोट कर लीजिए और इसके बाद आप इसे पैन के ऊपर रख दीजिए। ऊपर से थोड़ी सी सब्जियां और रख दीजिए इस तरह से। ये देखिए अब इसे एकदम धीमी आंच में पकने दीजिए कम से कम दो मिनट तक। तो ढक कर के हम इसे एक मिनट के लिए पकाएंगे जिससे कि अच्छे से पक जाएगा। ये देखिए एक मिनट तक मैंने इसे पका लिया हुआ है। अब आधा चम्मच घी हम इसके ऊपर डाल देंगे, इससे ये बहुत ही क्रिस्पी बनेगा और टेस्टी भी बहुत बनेगा। आप चाहें तो ऑयल भी लगा सकते हैं। ये देखिए जब ये एक साइड से अच्छे से सिक जाएगा, चेक कर लीजिए आप, इसके बाद आप इसे पलट दीजिए। ये देखिए इस तरह से हम बहुत ही सावधानी पूर्वक पलट देंगे और दूसरी साइड से भी हमें इसे अच्छे से पकाना है जब तक कि अच्छा सा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है।
तो बस इसे हल्का सा दबा दबा के अच्छे से सेक लीजिए और हल्का सा उठा के चेक कर लीजिए कि ये दूसरी साइड से भी अच्छे से पका है कि नहीं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा दूसरी साइड से भी अच्छे से पक गया है। तो ये हमारा ब्रेड बेसन टोस्ट बनके तैयार है, जिसे हमने सिर्फ एक चम्मच देसी घी में बनाया हुआ है। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, साथ में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटा भी है। ये देखिए इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे। तो देखा ना फ्रेंड्स, कितना आसान है इस नाश्ते को बनाना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा और जो भी सब्जियां आपके पास हैं आप उसी से ये नाश्ता बना सकते हैं। मैंने इसे सर्व किया हुआ है इमली की चटनी के साथ। आप टोमेटो केचप के साथ या चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, सबको बहुत पसंद आएगा। I hope कि आपको मेरी आज की नाश्ते की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।